यहाँ Sonam Kapoor और Shehnaaz Gill साथ में बैठे हैं। उनकी खिलखिलाहट साफ बता रही है कि दोनों के बीच बहुत प्यारा सा बॉन्ड बन चुका है। लेकिन इन दोनों के बीच जो बातें हुई है ना, वो सुनकर बहुत सारे लोग हैरान परेशान से घूम रहे हैं। बहुत सारे लोग चाहते हैं कि इस पर कुछ बातें साफ-साफ बताई जाएं या कही जाए। तो बहुत सारी चीज़ें इसे लेकर सामने भी आ चुकी हैं जो कि शेयर करने वाले हैं हम आपके साथ अपनी इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Shehnaaz Gill नज़र आए, उनके इंटरव्यूज़ आए, उनकी मूवी के प्रमोशन चल रहे हों, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई ऐसी बात ना हो जिस पर मुद्दा बन जाए। तो मुद्दा बन चुका है, वैसे बनता ही रहता है, लेकिन इस बार बिल्कुल मीडिया के सामने बातें हुई है, चीज़ें हुई है, जिस पर फैंस भी कुछ हैरान परेशान है, कुछ लोग इस पर क्लैरिटी चाहते हैं, कुछ लोग चाहते हैं कि आखिर क्या बातें हुई है, पूरी साफ-साफ बताई जाए। तो वीडियो भी हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ, लेकिन सबसे पहले कुछ बातें करना ज़रूरी है। शहनाज की मूवी के प्रमोशंस चल रहे हैं, जिसके चलते शहनाज के बहुत सारे इंटरव्यूज आ रहे हैं और शहनाज हर जगह नज़र भी आ रही हैं। यहाँ पर एक बहुत बड़े इवेंट में शहनाज पहुंची क्योंकि प्रमोशंस लगातार चल रहे हैं। यहाँ पर उनका सॉन्ग भी आ चुका था तो उसका भी प्रमोशन था, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर चल रही थी। यहाँ पर एक स्टैंड अप कॉमेडी का शो बताया जा रहा है, ऑर्गेनाइज किया जा रहा था और स्टैंड अप कॉमेडी देखकर सबको अच्छा लग रहा था, सब लोग हंस भी रहे थे। लेकिन उस समय बात हुई सिंगल और मिंगल होने पर, और जिस पर Sonam Kapoor ने कुछ सवाल पूछे शहनाज से और शहनाज के कुछ जवाब भी आए और वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड हुई है मीडिया में। मतलब एक छोटी से छोटी चीज़ भी रिकॉर्ड कर ली जाती है। जब शहनाज और सिडनाज का नाम आता है ना, तो एक एक बात को नोटिस किया जाता है, एक एक बात को जूम करके देखा जाता है, कानों में ईयरफोन लगा लगा कर सुना जाता है, ये तो आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पर कॉन्वर्सेशन हो रही थी सिंगल होने पर, तो Sonam Kapoor ने जब ये कॉमेडी का एक पार्ट सुना सिंगल और मिंगल का, तो शहनाज से सवाल पूछा कि क्या तुम सिंगल हो? तो शहनाज का जवाब जो आया ना, उसे लेकर ही पंगे चल रहे हैं। शहनाज ने यहाँ पर कहा पता नहीं, शहनाज ने कहा कि पता नहीं, और उसके बाद Sonam Kapoor ने कहा कि जब तक शादी नहीं हो जाती ना तब तक हम सिंगल ही रहते हैं। इस पर दोनों जनों ने बहुत ज़ोरदार ठहाके लगाए और हंसी। और शहनाज का जो जवाब था कि पता नहीं वो सिंगल हैं या नहीं, पता नहीं, शहनाज ने बोला। तो बस इसी को लेकर बहुत ज़्यादा पंगे हो रहे हैं और ये सारी चीज़ें रिकॉर्डेड है, मीडिया में है, तो ऐसा कुछ नहीं कि हम कुछ अलग बता रहे हैं या नया बता रहे हैं, यही चीज़ें हैं। तो शहनाज Realationship में है या नहीं, ये एक ऐसा सवाल बन चुका है जो सबके दिलों में आता रहता है और सब इस पर चाहते हैं कि कुछ कंफर्मेशन मिल जाए। लेकिन गाइस, हम यहाँ पर आपसे ये बात ज़रूर कहना चाहेंगे कि ये शहनाज की पर्सनल लाइफ है जिसके बारे में ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है और शहनाज को बताना होगा तो बताएंगी और अगर नहीं भी बताना होगा तो वो उनकी लाइफ है, उनको जो करना है वो करेंगी।
फैंस का काम सिर्फ इतना ही है कि उन्हें सपोर्ट करें और उनकी बातों का कोई गलत मीनिंग निकालने की भी ज़रूरत नहीं है। जब सामने से एकदम से इस तरह का सवाल आता है ना, तो समझना भी मुश्किल हो जाता है कि क्या जवाब दें। अगर शहनाज छुपाना चाहती तो और कुछ भी बोल सकती थी, वो नहीं बताना चाहती तो भी कुछ भी बोल सकती थी, लेकिन शहनाज ने कहा पता नहीं। तो बहुत सारी बातें ऐसी होती है जो दिल और दिमाग दोनों से सोचनी पड़ती है और शहनाज हो सकता है उस तरह की सिचुएशन में हो या वो क्या सोच रही हैं क्या नहीं, भाई हम में से कोई भी ये चीज़ें तो नहीं जानता ना। तो इसीलिए किसी भी तरह की बात में आने की या किसी भी तरह के पंगे में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। शहनाज के प्रोजेक्ट आ रहे हैं, बस आप उन्हें सपोर्ट कीजिए, यही फैंस को करना चाहिए। और शहनाज की खुशी में ही हम सबकी खुशी है। शहनाज खुश रहें, बस हम तो यही चाहते हैं वो आगे बढ़ती रहें। वेल गाइज, आपका इस पर क्या है कहना, कमेंट में आकर हमें ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you guys.